मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। nani dadi ki rasoi में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए व्रत के लिए एक अलग से पंजीरी प्रसाद लेकर आई हूँ, दूध की पंजीरी। ठीक है, ये इसको व्रत में भगवान जी को चढ़ाते भी हैं और हम खाते भी हैं। इसको एक बार बना कर रख दीजिए, जैसे अभी नवरात्रे आएंगे तो उसमें पूरे हफ्ते खाइए, ये ख़राब नहीं होने वाला है। और दुर्गा जी को भी आप प्रसाद चढ़ाइए, किसी भी देवता को ना आप प्रसाद चढ़ा सकते हैं। ये देखिए, कढ़ाई में ना घी डाल दिया हमने और थोड़ा सा मखाना डाल दिया, ज़्यादा मखाना नहीं है, एक कटोरी लगभग मखाना है वो हमने डाला है। इसको हल्का से भून लेंगे, क्योंकि मखाना बहुत वो सिला सिला रहता है ना, सॉफ्ट रहता है, थोड़ा भून देंगे ना करारा सा हो जाएगा ये। थोड़ा धीमी आंच करके इसको कर भून लेंगे, कुरकुरा सा हो जाएगा तो अच्छा लगेगा ये। तो इसको हमने भून दिया। आइए सब काजू है, किशमिश है, बादाम है और अखरोट है थोड़ा सा, और नारियल है। तो नारियल हमने निकाल दिया और ये बाकी सामान जो है ना इसको भी थोड़ा हम इसमें भूनना नहीं है, थोड़ा इसको भी गर्म कर देना है। इन सब चीज़ को भूनना नहीं है, ठीक है। ये देखिए अब हमारा ये हो गया ड्राई फ्रूट ना हमने भून लिया, पहले वो मखाना भून दिया और फिर उसके बाद और बादाम, काजू, किशमिश ये सब भून दिया, अखरोट, नारियल रख दिया ऐसे ही। अब इसमें मैं दूध डाली हूँ, फुल क्रीम दूध है, इसके लिए फुल क्रीम दूध के इस्तेमाल करिए, सही रहेगा। ऐसे किसी भी रेसिपी बनाने के लिए ना दूध से फुल क्रीम के ही बनाइए तो ज़्यादा अच्छा लगता है, रहता है। ये हमारा भुन गया मखाना फ्रूट, हमने एक तरफ रख दिया ड्राई फ्रूट। अब इसको हम ये दूध से इसको बनाएंगे। दूध डाला है ना हमने इसको, इसको अब हम जलाएंगे, खोआ जैसे बनाएंगे, इसको भूनेंगे, काफ़ी देर तक जलाएंगे इसको। और चलाते रहिए, नहीं तो जल भी जाता है <laughs> बीच में लग जाता है ये दूध, इसलिए इसको छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है। ये देखिए धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा ना, बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। फुल क्रीम का दूध है ना तो जल्दी गाढ़ा होता है, और टोंड मिल्क होता है वो नहीं होता, उससे कुछ बनता नहीं है, उसमें निकलता नहीं कुछ। ये ड्राई फ्रूट ना आधा हमने जो है इसको छोटा छोटा टुकड़ा कर लिया है, बादाम, अखरोट और ये सब मखाने। अब बाकी थोड़ा इसे साबुत रहने दिया है, हमने ग्राइंड नहीं किया इसको, ऐसे थोड़ा मोटा मोटा रहेगा ना तो अच्छा लगेगा इसमें, ग्राइंड करने से बिल्कुल मिल जाता है इसमें। तो इसलिए आधा तो हमने चक्कू से इसको काट दिया, छोटा छोटा टुकड़ा कर दिया, और आधा हमने इसे साबुत ही रहने दिया है। अब ये देखिए हमारा दूध भी गाढ़ा हो गया है, काफ़ी गाढ़ा हो गया।
अब इसको भूनने में ना, इसको सुखाने में सूखेगा ये तो इसको काफ़ी टाइम लगेगा। तो इसलिए कम से कम आधा घंटा लग जाएगा, आधा घंटा पैंतालीस मिनट इसको सूखते सूखते लगा ये देखिए ऐसे गाढ़ा हुआ। अब धीरे धीरे करके गाढ़ा हो गया। अब इसको हम छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। जब ठंडा हो जाएगा ना, बहुत ठंडा हो जाएगा, एकदम ही ठंडा हो जाएगा, गर्म ना रहने पाए, फिर उसके बाद हम इसमें और चीज़ डालेंगे। तो इसको छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए, तब तक और काम हम कर लेंगे। फिर घर का काम बहुत होता है, हैं, इसको ठंड छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक आप लोग बताइए, आप लोग व्रत में क्या-क्या बनाते हैं, क्या-क्या खाते हैं, कैसे व्रत रखते हैं और कि कहाँ से आप लोग देखते हैं वीडियो। आप लोग ज़रूर कमेंट में बताइए किस जगह से आप लोग वीडियो देखते हैं, जो हम रेसिपी बनाते हैं वीडियो, या आप लोग के भाषा में क्या कहते हैं इसे, ये हमें बताइए। और अपनी रेसिपी भी बताइए हमें, ताकि हम आगे भी उसको बता सकें। ये देखिए हमारा दूध जो हमने जलाया था ना खोआ जैसा, ये ठंडा हो गया एकदम, एकदम ठंडा करना है, गर्म नहीं रखना है इसको। तो हमने छोड़ दिया था, हमने सुबह इसको कर दिया था, अब ये शाम हो गई है, शाम को मैं अब इसको बना रही हूँ। ठंडा हो गया तब तक पूरा। देखिए हाथ से छू रहे हैं ना एकदम, देखिए कैसे आटा जैसे होता है ना, हम आटा panjiri बनाते हैं घी में भून करके, ऐसे लग रहा है कि आटा है ये, क्योंकि चीनी नहीं डाला ना हमने इसमें पहले, इसलिए ये चिपचिपा नहीं हुआ। चीनी डाल देने से चिपचिपा सा हो जाता, फिर ऐसा नहीं होता। तो अब ठंडा हो गया, अब इसमें डालेंगे हम ये हमने जो आधा काट करके रखा था ड्राई फ्रूट, आधा टुकड़ा करके, वो पहले हमने डाल दिया। और ये नारियल जो है काट करके रखा था छोटा छोटा टुकड़ा, वो भी हम इसमें डाल देंगे। इसको मिलाएंगे। और अब इसमें चीनी डालूंगी। चीनी को मैं ग्राइंडर में पाउडर बना रखी हूँ। अगर आपके पास चीनी का बुरादा है तो भी आप ले सकते हैं, अगर गुड़ डालना चाहिए तो गुड़ भी डाल सकते हैं, गुड़ के बुरादे जो होते हैं पाउडर गुड़ गुड़ वाला। ऐसे चीनी डालिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, चीनी का पाउडर ना इसमें अच्छा लगता है। ये देखिए डाल दिया ना इसको, अब ये हमने डाल दिया, इसके ड्राई फ्रूट डाल दिया। ये चीनी देखिए, ये हमने ना ग्राइंडर में इसको पीस रखा है, पाउडर बना दिया है। अब इसको डालूंगी मैं, इसमें डेढ़ चम्मच डालूंगी, ज़्यादा नहीं डालिए, बहुत मीठा हो जाएगा। ऐसे आप अपने मीठे हिसाब से डालिए, पर मैंने डेढ़ चम्मच ही डाला है। ज़्यादा मीठा हो जाता ना तो फिर तो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, थोड़ा हल्का मीठा हो तब अच्छा लगता है ये।
इसको व्रत में खाते हैं ना तो व्रत में ज़्यादा मीठा फिर खाया भी नहीं जाता, थोड़ा हल्का हो तभी खाते हैं। ये देखिए जी, हमने इसमें सब कुछ डाल दिया। अब इसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर डालूँगी, सारा कुछ तो पड़ गया। अब ये देखिए, इसमें इलायची पाउडर हमने पीस करके रखा है। ये बेकिंग सोडा का डिब्बी थे, उसको खाली कर धो दिया, इसमें इलायची पाउडर धोकर रख, पीस करके रख दिया। अब ये हमने डाल दिया। एक बार पीस कर रख दो तो आराम हो जाता है डालने में। जब मौका है तो ताज़ा कूट कर डाल दीजिए। ये देखिए, ये हमारा बन गया ना मिल्क पंजीरी, दूध की पंजीरी। इसको आप बना करके रख दीजिए। अब भग ऐसे भी बना कर रख दीजिए, आप रोज़ भगवान के भोग भी लगाइए। और जैसे भी नवरात्रे आएंगे उसमें बना कर रख दीजिए, रोज़ भगवान दुर्गा जी को भोग लगाइए, आप भी खाइए इसको अच्छा से, बहुत अच्छा लगता है ये, ख़राब भी नहीं होता। इसको फ्रिज में रखिए, पंद्रह दिन तक आराम से निकल जाएगा ये, दस दिन तो क्या पंद्रह दिन चलेगा ये आराम से। इसमें पानी तो कुछ है नहीं, ख़राब होने की जगह नहीं है। खोआ है, खोआ को हमने ऐसे बना दिया। ये देखिए, इसको हमने अब इसमें हम निकाल देंगे और मैं अब इसको रख दूँगी फ्रिज में अभी। आइए अब हम धीरे धीरे करके इसको निकालते रहेंगे, खाते रहेंगे, भगवान को भोग लगाते रहेंगे। आप भी इस तरह से बनाइए, बना करके फ्रिज में रख दीजिए और रोज़ अपना उसमें से थोड़ा निकाल कर भगवान को भोग लगाइए और आप भी उस प्रसाद को खाइए। यदि व्रत रखा है आपने तो उस व्रत को भी आप इसमें खा सकते हैं। अभी जन्माष्टमी है, कल परसों जन्माष्टमी है, तो आप कृष्ण भगवान के इसके भोग लगाइए, बहुत अच्छा रहता है। इसमें सावा में सारे मेवा हो गए, दूध का खोआ है, इलायची है, बहुत अच्छा लगता है ये। भगवान जी को, कृष्ण भगवान जी को भोग लगाइए अपने लल्ला को। हाँ, मैं भी लगाऊंगी, मैंने बना के रख दिया, मैं इसके भोग ज़रूर लगाऊंगी। <laughs> अभी तो हम नहीं खाएंगे इसको, अब जन्माष्टमी आ गई है, उस भगवान जी को भोग लगाने के बाद ही हम इसे खाएंगे। ठीक है, ये देखिए जो बच गया था ना साबुत, वो मावा जो हमने बचा के रखा था ड्राई फ्रूट, वो हम इसके ऊपर डाल दे रहे हैं, सारा डाल दिया। तो आप लोगों को कैसा लगा ये पंजीरी, मिल्क पंजीरी, आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए हमें। आप लोग कमेंट नहीं करते इसलिए हमें अपने रेसिपी के बारे में पता नहीं चलता। हाँ, प्लीज़ कमेंट क्या करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। नमस्कार, प्लीज़ कमेंट किया करिए।